जादुई शक्तियों वाला विशाल गोल्डन शेर और जालिम kala tenduaa का जंगल पर आतंक। एक बार की बात है, एक जंगल में दो बाघ भाई रहा करते थे। एक का नाम था रुद्र और दूसरे का नाम था वीरू। रुद्र जंगल का राजा था, जो कि बहुत ही दयालु और शांत स्वभाव वाला भी था, जबकि वीरू उतना ही घमंडी था। उसे अपनी ताकत पर बहुत घमंड था और वह अपने आप को जंगल का सबसे ताकतवर जानवर मानता था और जंगल के जानवरों को बहुत परेशान किया करता था। एक दिन वीरू जंगल में घूम रहा था कि तभी उसे एक हिरन जंगल में घास चरता हुआ दिखाई पड़ता है। उस हिरन को देखकर वीरू बोलता है,
अरे वाह, कितना मोटा ताजा हिरन है, मुझे वैसे भी काफी भूख लगी है, चलो इसी का ही शिकार कर लेता हूँ।
वीरू ये सब सोचकर उस हिरन की ओर बढ़ता है, लेकिन तभी वहां पर रुद्र भी आ जाता है और रुद्र बोलता है,
ये क्या कर रहे हो तुम? तुम इस हिरन को परेशान क्यों कर रहे हो?
रुद्र की बात सुनकर वीरू बोलता है,
तुम्हें इससे क्या, मैं कुछ भी करूं, तुम कौन होते हो मेरे मामले में टांग अड़ाने वाले? तुम शायद भूल रहे हो, मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूँ और इस जंगल का राजा भी हूँ। मैं चाहूँ तो किसी को कहीं से भी रोक सकता हूँ और फिर तुम तो वैसे भी मेरे भाई हो, तो इसीलिए मैं तुम्हें गलत करने से रोक रहा हूँ। हाँ, अरे जाओ जाओ, मैं नहीं मानता तुम्हारी बात और मुझे जो करना है मैं तो करूँगा।
ऐसा बोलकर वीरू हिरन पर हमला करने लगता है, लेकिन तभी बीच में रुद्र आ जाता है और रुद्र वीरू से लड़ने लगता है। देखते ही देखते उन दोनों में लड़ाई इतनी बढ़ जाती है कि रुद्र सीधा जाकर नदी के अंदर गिर जाता है और हिरन अपनी जान बचाकर वहां से भाग जाता है। अपने भाई के नदी में गिरने पर वीरू बहुत खुश होता है और बोलता है,
अरे वाह, ये हुई ना बात, अब मैं इस जंगल का राजा बनूंगा और जो मेरे मन में आएगा मैं वही करूंगा। हा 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 हा।
अब वीरू जंगल में जाता है और सभी जंगलवासियों से कहता है,
सुनो सभी, आज से मैं इस जंगल का राजा हूँ और जो मेरा हुक्म नहीं मानेगा वो अपनी मौत का खुद जिम्मेदार होगा।
इसी बीच उस जंगल पर एक kala tenduaa हमला कर देता है और वह kala tenduaa एक जादुई शक्ति वाला था और वह भी रुद्र के जंगल पर राज करना चाहता था, इसीलिए वो इस जंगल में आया था। जब वीरू बाघ को इस तेंदुए के बारे में पता चलता है तो वो सीधा उस तेंदुए से लड़ने पहुंच जाता है और उससे बोलता है,
अरे ओ तेंदुए, तू क्या करने आया है मेरे जंगल में? ये जंगल मेरा है और इस जंगल में जो भी आएगा वो सबसे पहले मुझसे परमिशन लेगा। चलो जाओ यहाँ से।
वीरू बाघ की बात सुनकर तेंदुआ जोर जोर से हंसने लगता है और बोलता है,
तुझ पिद्दी से बाघ से मैं परमिशन लूंगा, लगता है तू मुझे जानता नहीं है, मैं तुझे अभी बताता हूँ।
ऐसा बोलकर kala tenduaa बाघ को एक पत्थर की मूरत बना देता है और जंगल में आगे बढ़ जाता है। उधर रूद्र बाघ भी नदी से बाहर आ जाता है और वो एक बहुत ही शक्तिशाली बाघ भी बन जाता है। दरअसल उस नदी में एक गोल्डन कलर का जादुई शक्तियों वाला विशाल sher रहा करता था। गोल्डन sher रुद्र को नदी से बाहर निकालता है और उसे अपनी शक्तियों से एक शक्तिशाली बाघ में बदल देता है और बोलता है,
रुद्र बाघ, अगर तुम्हें कभी भी मेरी जरूरत पड़े तो मैं हमेशा तुम्हारे लिए हाजिर हूँ। मुझे पता है तुम एक बहुत ही अच्छे बाघ हो।
ऐसा बोलकर sher वापस नदी में चला जाता है और रुद्र जंगल में निकल जाता है। लेकिन कुछ दूर चलने पर रुद्र को वीरू की पत्थर वाली मूरत नजर आती है। वीरू को पत्थर बना देखकर रुद्र परेशान हो जाता है कि तभी वहां एक हिरन आती है और वो रुद्र को सारी बात बताती है। हिरन उसे बता ही रही थी कि तेंदुआ भी वहां आ जाता है और वीरू को देखकर तेंदुआ गुस्से में आ जाता है। वो तो सोच रहा था कि अब इस पूरे जंगल पर सिर्फ मेरा कब्जा होगा और वो रुद्र पर अपनी शक्तियों से हमला कर देता है। तेंदुए की शक्तियों से एक बार तो रुद्र बच जाता है, लेकिन उसके साथ लड़ते लड़ते रुद्र काफी घायल हो जाता है और वो नीचे जमीन पर गिर जाता है और तेंदुआ जोर जोर से हंसने लगता है। तभी अचानक से वहां एक रोशनी होने लगती है और उस रोशनी में से वही विशाल sher बाहर आता है जिसने रुद्र को नदी से निकाला था और वह विशाल sher काले तेंदुए को अपनी शक्तियों से मार डालता है। काले तेंदुए के मरने पर वीरू भी ठीक हो जाता है और रुद्र के भी सभी जख्म भर जाते हैं। अब रुद्र गोल्डन sher का शुक्रिया करता है और गोल्डन sher वहां से वापस चला जाता है। अब वीरू रुद्र के साथ साथ सभी जंगल वासियों से भी माफी मांगता है और अब वो दोनों भाई मिलजुल कर उस जंगल में रहने लगते हैं। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमें कभी भी अपनी ताकत पर घमंड नहीं करना चाहिए, वरना कभी ना कभी वो घमंड टूट जाता है और उसका अंजाम भी बहुत बुरा होता है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी आज की स्टोरी? अगर आपको यह कहानी पसंद आई है तो प्लीज़ नीचे दिए थंब पर क्लिक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you. जादुई मणि की शक्तियां और लुटेरा sher. एक जंगल में बंटी बाघ रहा करता था। बंटी बाघ के पास एक जादुई मणि थी जिसके अंदर एक ऐसी शक्ति थी जो कि बंटी बाघ को अनोखे रूप दे सकती थी। लेकिन बंटी बाघ बेचारा एक बहुत ही अच्छा बाघ था। वह कभी भी उस मणि का गलत इस्तेमाल नहीं किया करता था।
और उस मणि से जंगल के सभी जानवरों की मदद किया करता था और अपनी जंगल की देखभाल करता था। एक दिन बंटी बाघ की तबीयत अचानक से खराब हो जाती है और वो बेहोश होकर ज़मीन पर गिर पड़ता है। तभी वहाँ से एक गाय गुजरती है और जैसे ही वह बंटी बाघ को ज़मीन पर पड़ा देखती है, वो तो घबरा जाती है और वो जल्दी से जंगल में भाग कर जाती है। सुनो सुनो सभी, बंटी बाघ को ना जाने क्या हो गया है, वो ज़मीन पर पड़े हैं, मुझे लगता है वो काफ़ी बीमार हैं। सभी जानवर जल्दी से बंटी बाघ की गुफा पर जाते हैं और बंटी बाघ की तबीयत को देखकर वो उसे लेकर भालू हकीम के पास चले जाते हैं और जल्दी जल्दी में उन्हें किसी को भी बंटी बाघ की जादुई मणि का ख्याल ही नहीं रहता है और वह उस मणि को वहीं छोड़कर चले जाते हैं। इसी बीच दूसरे जंगल का एक sher उस मणि को वहाँ से चुरा कर भाग जाता है और अपने जंगल जाकर बोलता है,
हा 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 हा, मैं कब से इस जादुई मणि की तलाश में था, आखिरकार आज मुझे यह मिल ही गई। अब देखो मैं कैसे जंगल में तबाही मचाता हूँ, तबाही। हा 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 हा।
उधर जब बंटी बाघ को होश आता है तो वह तेज़ी से दौड़ता हुआ अपनी गुफा की ओर भागता है, लेकिन गुफा में जाकर वह मणि उसे कहीं भी दिखाई नहीं पड़ती है। तो बाघ बेचारा बहुत परेशान हो जाता है और वह अपनी बीमारी को भूलकर तुरंत जंगल में जाता है और जंगल में जाकर वह सभी जानवरों से पूछता है, लेकिन जंगल का कोई भी जानवर उस मणि के बारे में कहाँ जानता था। महाराज, हमने तो मणि का ध्यान भी नहीं किया, हम सब तो आपकी तबीयत को देखकर ही परेशान हो गए थे और हमें तो वह जादुई मणि याद भी नहीं रही थी।
अब क्या होगा, जिस भी जानवर के हाथ वह जादुई मणि लगी है उसने तो उसकी शक्तियों से तबाही मचा दी होगी। अब क्या करूं मैं, कैसे पता करूं उस जादुई मणि का?
उधर उस जालिम sher ने उस मणि की शक्तियों से खूंखार शेरों की एक सेना बना ली थी, जिसकी मदद से वो जंगल के जानवरों को मरवा रहा था और रात दिन मांस खाए जा रहा था। उस जंगल के जानवर बेचारे बहुत परेशान आ गए थे और वो सभी मदद की दुआएँ कर रहे थे। एक दिन उस जंगल के ऊपर से बंटी बाघ के जंगल का एक बाज गुजरता है और वह जैसे ही safed sher के पास वह मणि देखता है, वह तुरंत ही उड़ता हुआ बंटी बाघ के पास जाता है और बंटी बाघ के पास जाकर बाघ को सारी बात बताता है। अपनी मणि की खबर सुनकर बंटी बाघ बोलता है,
सुनो बाज, अब वह sher बहुत ज्यादा ताकतवर है, मैं अकेला उस sher का मुकाबला नहीं कर सकता हूँ। इसके लिए मुझे तुम्हारी जरूरत है। बताओ क्या तुम मेरी मदद करोगे? हाँ हाँ महाराज, क्यों नहीं, बताए मुझे क्या करना होगा।
मैं उस sher से लड़ाई करूंगा और तुम्हें उस मणि को उसके सर से उतारना है। बताओ तुम्हें मंजूर है?
हाँ हाँ महाराज, मैं सब कुछ करने के लिए तैयार हूँ, अगर हमारी मणि हमारे पास वापस मिल जाए तो। अब वो दोनों दूसरे जंगल की ओर निकल जाते हैं और और दूसरे जंगल जाकर बंटी बाघ उस जालिम sher से लड़ने लगता है और बोलता है,
ओए जालिम sher, तुमने मेरी मणि चुराई है, जल्दी से मेरी मणि मुझे वापस कर दो। हाँ, ओए पागल बाघ, क्या मैंने तुम्हें वापस करने के लिए इतनी मेहनत की है? मैं तो सालों से इस मणि की फिराक में था, अब जाकर मुझे यह मणि मिली है। अब तो मैं किसी भी कीमत पर तुम्हें इसे नहीं लौटाने वाला।
ऐसे ही लड़ते लड़ते उन दोनों में लड़ाई होने लगती है और बाज मौका पाकर सफेद sher के सर से उस मणि को उतार लेता है। जैसे ही सफेद sher के सर से बाज मणि उतारता है, उसकी सारी सेना वहां से गायब हो जाती है और सफेद sher एक साधारण sher में बदल जाता है। अब बाज उस मणि को बंटी बाघ को दे देता है और बंटी बाघ अपनी शक्तियों से उस जालिम sher को मार डालता है। सफेद sher के मरने के बाद उनके जंगल के सभी जानवर चैन की सांस लेते हैं और बंटी बाघ अपने जंगल वापस आकर सभी जानवरों को जादुई मणि के मिलने की खुशखबरी देता है और अब फिर से सभी जंगल के जानवर खुशी-खुशी रहने लगते हैं। इस कहानी से हमें सीख मिलती है, चोरी से ली गई चीज़ ज़्यादा दिन तक हमारे पास नहीं रहती है और वो एक ना एक दिन वापस चली ही जाती है। तो हमें कभी भी ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिससे हमें शर्मिंदगी उठानी पड़े और उसका अंजाम बुरा हो। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी आज की स्टोरी? अगर आपको ये स्टोरी पसंद आई है तो नीचे दिए थंब पर क्लिक करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you. तीन रंगीन भेड़िए और जानवरों से छिपा सफेद sher का राज। सिम्हा sher बेहद खूबसूरत था। वह बिल्कुल सफेद रंग का sher था और जंगल का राजा भी था। सफेद sher दिन भर जंगल में घूमता और जंगल की देखभाल किया करता था। एक दिन भालू सफेद sher से कहता है,
अरे sher महाराज, आप दिन भर यूं जंगल में घूमते रहते हैं और आप जंगल की देखभाल करने में अपना पूरा समय लगा देते हैं। हमें आप पर गर्व है महाराज। अरे भालू, ये जंगल ही तो मेरा सब कुछ है। अब तुम ही बताओ, मैं इस जंगल के अलावा कहाँ जा सकता हूँ?
ऐसे ही दिन बीत रहे थे। सफेद sher दिन भर जंगल में घूमता था और थक हार कर अपनी गुफा में चला जाता था।
एक बार जंगल में तीन खूंखार भेड़िए आ जाते हैं। एक भेड़िया लाल रंग का था, जिसके मुंह से आग निकल रही थी। दूसरा नीले रंग का था, जिसके मुंह से बिजली का करंट निकल रहा था। और तीसरा भेड़िया सुनहरे रंग का था, जिसके मुंह से काला धुआं निकल रहा था। वे तीनों भेड़िए जंगल से जादुई ताज चुराने आए थे और वे आपस में बातें कर रहे थे।
हम तीनों को मिलकर काम करना होगा, तभी हम अपना लक्ष्य हासिल कर पाएंगे।
एक जंगली सुअर उनकी बातें एक पेड़ के पीछे खड़ा सुन रहा था। तभी उन भेड़ियों की नजर उस पर पड़ती है और वह तीनों मिलकर उसे वहीं मार देते हैं।
यह काम हमें खुफिया तौर पर करना होगा, कोई भी जानवर हमें जंगल में देख ना पाए।
फिर वह तीनों अपने अपने कामों में लग जाते हैं। सफेद sher जंगल में घूम रहा था, तभी उसको वह सुअर मरा हुआ दिखाई देता है और उसे देखकर सफेद sher सोचता है,
ये मेरे जंगल में किसने किया? मैं इतनी मेहनत से जंगल की देखभाल करता हूँ, फिर ऐसा कौन कर सकता है? मुझे इस राज को सुलझाना होगा।
फिर sher लोमड़ी को अपने पास बुलाता है और कहता है,
लोमड़ी, क्या तुम जानती हो जंगल में क्या चल रहा है?
अ, क्या चल रहा है जंगल में महाराज? अ, मैंने तो कुछ महसूस नहीं किया, फिर आप ऐसा क्यों कह रहे हैं महाराज?
मैंने आज जंगल में एक जानवर को मरा हुआ देखा है। मेरे जंगल में पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ।
अ, ये आप क्या कह रहे हैं महाराज? अ, किसने मारा होगा उस जानवर को?
ये तो मैं भी नहीं जानता हूँ कि आखिर जंगल में ऐसा क्या चल रहा है जो मुझे समझ नहीं आ रहा है।
ऐसा कहकर sher जंगल की तरफ निकल जाता है और लोमड़ी भी sher के साथ साथ चल देती है। वे दोनों जंगल में घूम रहे थे, तब लोमड़ी की नज़र एक लाल भेड़िए पर पड़ती है। उस भेड़िए को देखकर लोमड़ी तो डर जाती है और sher से कहती है, महाराज, आप इस भेड़िए का कैसे मुकाबला करेंगे? ये तो बहुत शक्तिशाली लग रहा है और इसके मुंह से तो आग भी निकल रही है। मुझे तो बहुत डर लग रहा है, अ, मैं आगे नहीं जाऊंगी महाराज।
हम्म, डरपोक कहीं की। अच्छा तुम यहीं रुको, मैं उस भेड़िए को सबक सिखा कर आता हूँ। मगर याद रखना, अगर मुझे कुछ हुआ तो तुम काली पहाड़ी के पास से जाकर मेरा जादुई ताज लेकर आ जाना, फिर मैं इनसे ज्यादा शक्तिशाली बन सकता हूँ।
अ, जादुई ताज? अ, मगर आप तो एक नॉर्मल sher हो महाराज, अ, फिर आपके पास जादुई ताज कहाँ से आया?
वो कोई मामूली ताज नहीं है, वह ताज मुझे जंगल की रक्षा करने के लिए वन देवता ने दिया था, मगर उसकी आज तक कभी जरूरत ही नहीं पड़ी। अब हमको उसकी जरूरत है।
मगर महाराज, आपने उस ताज को जानवरों से छिपा कर क्यों रखा था?
अगर मैं सब जानवरों को उस ताज का राज बता देता तो उसकी सब शक्तियां समाप्त हो जाती और वह एक मामूली ताज बन जाता।
आज मुसीबत के वक्त मैं उसकी सच्चाई तुम्हें बता रहा हूँ। इस मुसीबत के टल जाने के बाद वह ताज एक मामूली ताज में बदल जाएगा और फिर मैं भी एक नॉर्मल sher की तरह ही तुम सबके साथ रहूंगा।
ऐसा कहकर sher उस भेड़िए के पास जाता है। सफेद sher को देखकर भेड़िया अपने सब साथियों को बुला लेता है।
अच्छा, तो ये है सफेद sher जिसके पास वह जादुई ताज है। ये तो हमारे पास खुद ही चलकर आ गया। अब तो हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। चलो अब तुम शांति से हमें उस ताज का पता बता दो, हम तुम्हें कुछ भी नहीं कहेंगे सफेद sher. मैं तुम्हें कुछ नहीं बताने वाला, तुम चाहे मुझे मार दो।
फिर तीनों भेड़िए उस sher पर अपनी अपनी शक्तियों से हमला कर देते हैं। उन भेड़ियों के हमले से सफेद sher जख्मी हो जाता है। तब लोमड़ी वह जादुई ताज लेकर आ जाती है और सफेद sher के ऊपर रख देती है। ताज के मिलते ही सफेद sher फिर से ठीक हो जाता है और बहुत ज्यादा शक्तिशाली भी बन जाता है। अब सफेद sher उन भेड़ियों पर हमला कर देता है और उन्हें वहीं पर मार डालता है। फिर उस ताज की सब शक्तियां आसमान में चली जाती हैं और सफेद sher फिर से नॉर्मल sher की तरह ही जंगल में खुशी-खुशी रहने लगता है।